इंटरेस्टिंग एजुकेशनल वीडियोस को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को प्रेस करें, जिससे कि आगे के वीडियोस के लिए नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल गुरुकुल ट्यूशन में। तो आज के इस वीडियो में हम फिर से कंटिन्यू कर रहे हैं Class nine का chapter number two, that is polynomial. और पॉलिनोमियल में अभी तक मैंने बहुत सारे वीडियोज ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, इसका एक प्लेलिस्ट आपको मेरे स्क्रीन पे दिख रहा होगा। आप मेरे चैनल पे विजिट करके उस प्लेलिस्ट को आप देख सकते हैं, वहां पर आपको सारे वीडियोज पॉलिनोमियल्स के रिलेटेड में मिल जाएंगे। हर एक वीडियो को एक एक करके पूरा कंप्लीट देखें। जहां पर भी आपको डाउट हो आप मेरे को कमेंट करें या फिर मेरे को पर्सनली मेल कर सकते हैं। मेरा मेल आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, feel free to contact me. पिछले वीडियोस में हम डिस्कस कर रहे थे factor theorem पे, factor theorem पे बेस्ड हमने बहुत सारे एग्जाम्पल्स पे भी डिस्कस कर रहे हैं। आज के इस वीडियो में भी हम एग्जाम्पल पे ही डिस्कस करेंगे जो कि आपको बोर्ड पे दिख रहा होगा। आज हम यही एग्जाम्पल को सॉल्व करेंगे और इसका कॉन्सेप्ट जानेंगे, इसका वे ऑफ सॉल्विंग जानेंगे, कैसे हम सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। ओके, तो चलिए देखते हैं और सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। तो प्रोसेस कहीं पर भी डिफर नहीं होने वाला है, प्रोसेस वही रहेगा जो मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ एक ही चीज़ को, प्रोसेस नहीं चेंज होने वाला। जो हम रिमाइंडर theorem से करते आ रहे हैं वही प्रोसेस हम अभी भी अप्लाई करेंगे। So polynomial is here, f x is equals to x cube plus a x square minus two x plus a plus c. यहाँ पर हमें क्या फाइंड करना है, a का वैल्यू फाइंड करना है। सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ लो, find the value of a, जिसमें डिवाइजर कौन है, x plus ए है, जो कि क्या है, factor है किसका, इस पॉलिनोमियल का। तो factor होने का मतलब क्या हो गया कि रिमाइंडर जो तुम निकालोगे वो जीरो ही आएगा, जो तुम भी रिमाइंडर अप निकालोगे that will come zero. तो ये हो गया हमारा पॉलिनोमियल। और किससे डिवाइड करना है, x plus ए से। तो हमारा जो डिवाइजर है उसको मैं जी एक्स के टर्म में लेट कर लिया। नाउ अब मैं क्या करूंगा, ये डिवाइजर का जीरो निकालूंगा। जीरो कैसे निकालते हैं, जीरो करके। और जी एक्स क्या है, x plus ए है, is equals to zero, therefore x will be equals to minus a आएगा। This is our zero. Okay, तो ये हमारा जीरो निकल गया। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं factor theorem अप्लाई करूंगा।
सारा टूट कर जाता है, उनको इंटरेस्ट नहीं है।
factor theorem जैसे ही मैं अप्लाई करूंगा तो मैं क्या करूंगा, putting x is equals to minus a in polynomial f x. F x में जैसे ही मैं x is equals to minus a put करूंगा तो हमारा पॉलिनोमियल क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। And this will be equals to what. तो सबसे पहले तो हम ये क्या किए, x के जगह पे माइनस ए पुट किए हैं, तो यहाँ पर जो x का जो वेरिएबल है वो सबको ट्रांसफॉर्म कर दो a के फॉर्म में। तो x का क्यूब है, it means minus a का cube plus a multiply x का स्क्वायर है, it means minus a का square minus two multiply minus a plus a plus six, ठीक है। और एफ ए जो है, एफ ए क्या है, by factor theorem F A will be equals to zero, तो F minus F minus a is equals to zero हो जाएगा and this will come minus a का पावर क्यूब प्लस ये हो जाएगा, माइनस ए का स्क्वायर करोगे ए स्क्वायर हो जाएगा और माइनस जो है वो पॉजिटिव हो जाएगा एंड इस इससे तुम फिर मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा ए क्यूब और यहाँ पर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा two a plus a plus six हो जाएगा, ये और ये रिड्यूस हो जाएगा और यहाँ पर zero is equals to three a plus six हो जाएगा। सिक्स को तुम इधर लेकर के आ जाओगे तो माइनस हो जाएगा और we can write three a is equals to minus six, therefore a is equals to तुम्हारा जो वैल्यू आएगा six divide three is equals to minus two, तो ये हमारा वैल्यू होगा।
एक घर में
तो हम लिख सकते हैं hence the
वो है और एक side वाला खाली है।
value of a is minus two. Okay, तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। यदि कहीं पर भी डाउट हो तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना या फिर मेरे को पर्सनली मेल करना, मैं उसके रिलेटेड में वीडियोस बना के हो या फिर आपको कमेंट में ही मैं समझाने की कोशिश करूंगा। यदि मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल बटन को प्रेस कर देना, जिससे कि आगे के वीडियोस के लिए नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। और मेरे हर एक वीडियो को लाइक करके मेरे को मोटिवेट करना, जिससे कि आगे भी मैं आप सभी के लिए इस टाइप के वीडियोस लाता रहूँगा। So till then take care, thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए एग्जाम्पल्स के साथ।